बहुत पहलना तिन पिगलेट्स अपनी मा दे नाल एक निक्के जहे कारविच रेंदे सी समय आ गया सी कि हुण ओ कारचड के अपनी नवी जिन्दगी बसान अपने आ उन्ना दी मा ने तिन्ना नू अपने कोल बुलाया मेरे जुआको हुड समय आ गया है कि तुसी दुनिया वेखो अपनी नवी जिन्दगी दी शुरुवात करो पुलड़ाना तुसी चाहे जो भी करो ओनू पूरा जीला के करना जिन्दगी जीड़दा ए सब तो सही तरीका है थोड़ी जही उदासी अथे थोड़ी जही खुशी नाल तिन्नों पिगलेट्स अपनी मानू मिलके निकल पए थोड़ी देर चलण मगनू ओन्ना नू एक जमीन मिली जित्थे ओ अपना कर बणा सकदे सी सब तो निके पिगलेट्स ने का नाल अपना कर बनाण दी सोची ओनू लग्या फटाफट सोखे ही एक कर बण जावेगा अते खेलण लई बहुत समय मिलेगा निके दा कर एक दिन विच बण के तियार हो गया ओने अपने प्रानू के हा वेख हो मेरा कार बण गया बड़ा पिगलेट कार नू वेख के बोलेया ओहो आ करता बिलकुल भी टिका हो नहीं है असी पेडिये तो किमे बचांगे निके ने बड़े दी गाल नू रफादफा कर दिता टेंशन ना लवो कुछ नहीं होवेगा बाच फेर ना कहना के किसे ना कहा नी बिचले पिगलेट ने अपना कर लखडी नाल बनाण दी सोची जंगल विच्चों टेंडिया कठिया करके ओ अपने काम विच लग गया तीजे दिन बिचले दा कार वी बण गया एक कार का वाले कार नालों ज्यादा टिकाऊ सी बड़ा ओदे कार नों वेख के बोलेया तु बड़ी में तुना बनाया इसनों बड़ा सुन्दर का रहे है और की इस विच असी पेड़िये तु बाच सकांगे बिचला बोलेया बिल्कुल सुरखी थै क्यों टेंचन ला रहे हो बाद विच नहीं कहना कि किसे ने कहा नी निका आते बिचला जदों अपने अपने कार विच मौज़ा ले रहे सी पड़ा अपना कार बणा रहा सी ओ इटा अते पत्रा नाल अपना कार बणा रहा सी बाखी दोना नू लग रहा सी के ओ फिजूल ही इनना कम कर रहा है ओ दोनों खेल कूद के अपना समा बिता रहे सी जदों साड़ी वर्गा छेती छेती कार बण सकता है ता एनी मैनत क्यों? हेहे किनना दर्दा है? बड़े ने उनना दे गल्ला उते त्यान नहीं दिता पूरे साथ दिन मैनत करके उनने अपना शांदर अते मजबूत कार बणाया अगले ही दिन एक पुखा पेडिया उनना दे इलाके विच आया उनने कादा कारवेख्या ते ओर रुक गया निका सोफे उते बैठा अराम फर्मा रहासी पेडिये ने बुहा खड़काया द्रजा खोलो मैं अंदर आना हैं नहीं खोलो गे ता दो चार फूक मारके कार उड़ा दियांगा तुसे कुछ नहीं कर सकते मेरा कार बहुत मजबूत है पेडिये ने जोर नाल अपणे मुँ विच्चों सा छड़्या आते कार तुट गया निका जीवे तीवे पाज के निकल गया आते पज़दा होया बिचले दे लकड़ी वाले कार पहुँच गया ओदे बुहा खड़कांदे ही बिचले ने बुहा खोल दिता आते निका अंदर जाके लुक गया छेती बंद कार बुहा पेडिया आ जावेगा कबरा आ ना ओइस कर्ची नहीं आ सकता ओसे वेले पेडिया ओथे पॉंचया आते अवाज मारी द्राजा खोलो मैं अंधर आना है नहीं खोलो गे ता दो चार फूक मारके कार तोड़ दियांगा कुछ नहीं कर सकता तूँ पेडिये ने जोर नाल अपने मुँ विच्चों सा छड्डया अते कार तुट गया जीवे तीवे दोनों प्रा पाज के बड़े दे कार पहुंचे बड़े पेडिया पिछे प्या है की खरिये बड़े ने उन्ना नू परोसा दित्ता टेंशेन नहीं लेनी एदांदा कोश नी होना थोड़ी देर बाद ओ पुखा पेडिया एथेवी पहुँच गया द्रज्या खोलो मैं अंदर आना है नहीं खोलोगे ता दो चार फूक मारके कहर तोड़ दियांगा कोशिश भी ना करना एदांदा कुछ भी नहीं कर सकेंगा पेडिये ने गुसे विच अपने मूँ विच्चों सा छड़्या पर ओक कार हिल्यावी नहीं, पोरावी नहीं, एक इत्वी नहीं हिला सक्या ओ ठक हार के ओने दुझी तरकीप सोची कार दे उत्ते एक चिमनी सी अते ओ ओ दे उत्ते चड़न लगपया ओनु चड़दे होई वेख के ओनु अंदर आन तो रोकण वास्ते बड़े ने फायर प्लेस विच अग बाल दित्ती अते एक पाणी दा पांडा ओ दे उत्ते रख दित्ता पेडिया चिमनी दे उत्ते पौंच दे ही चिमनी दे अंदर उत्रन लगपया अते सिद्धा उबल दे होई पाणी विच दिग गया तिन्नो प्रा पेडिये नु हरा थे एक दूजे नाल गले मिले तिन्नो प्रा अगले दिन अपनी कहानी सुनाण लई मा कोल गए निका सब तों पहला बोलिया तुसी सही केहा सी जेडा वी कम करोगे पूरा जी लाके करना पूरा जी लाके करोगे ताही काम्याभी मिलेगी ओस दिन तों बाद निके अते बिचले ने आलस छड़ दित्ता बड़े प्रावरगी मेनत करन लगपए अते हसी खुशी जिन्दगी जीन्दे रहे बहुत पहला एक खुडी सी हाईडी ओधे पेरेंस दे गुजरन्तों बाद ओधी आंटी ने ओधा ख्याल रख्या एक दिन ओ हाईडी नू लाके ओधे दादा जी कोल गए जेडे पहाडा विच रहेंदे सी दादा जी पूरा छीड़ छीड़े सबादे बुजर्ख सी जो कल्ले एक छोटे जहे जोपड़े विच रहेंदे सी एप पहली बारी सी के हाईडी अपने दादू नू मिल रही सी किसे दुज्जे शहर विच नौकरी मिली है एक है के आँटी हाईडी नू दादू कोल छड़ के चली गई दादू जेडे एन्ने साला तो कल्ले सी खुश सी कि ओना दी पोती हुन ओना दे नाल है पर अपनी खुशी हाईडी नू नई वखाई ओना ने हाईडी लाई स्टोर रूम विच एक प्यारा जेहा बेड लगाया हाईडी नू दादू बड़े पसंद आया एथे पहाडा विच उन्नू खुशिया मिलन वाली हाँ सी स्वेरे उठदे दादू ने उन्नू अपने बड़े सारे डोगी जौसफ नाल मिलवाया हाईडी नू जौसप बड़ा चंगा लगया एक दिन पहाडा विच कुमदे होए उन्नू पीतर मिल्या पीतर सी शेफर्ड जेडा अपनी बख्रियानू का चरा रहा सी मैनू तू पहले निंदी सी कदीवी हाँ मैं कल ही आई हाँ उन्न दादू दे नाल रहांगी अगले दिनाच ओं नाल नाल पहाडा विच कुमद फिरन लगे हाईडी दी लाइफ मजेदार हो गई सी उन्नू पीतर पोहौद प्यार करदा सी उन्ने उन्नू शेफर्ड वन्ना वी सिखाया पूरा पूरा दिन पहाडा विच दोड पाज करके आईडी खुश सी और वो दादू दे कारदे कम्मा विच वी हाथ बटान दी सी अपने दादू दे ओवेंच ब्रेड बेक कररा ओधा फेवरेट कम सी वो ब्रेड बना के पीतर दी दादी नू देन दी सी ते बदले विच पीतर दी दादे उनू बकरी दा ताजा तुद पिलांदी सी इक दिन गर्मी तो बाद से आला दा मौसम आ गया पीतर दा स्कूल जाना शुरू हो गया ते हाईडी कल्ली पैगे इक दिन अचानक हाईडी दी आंटी उनू वापस शहर ले जान वास्ते आई उनू कारविच पढ़ान ते कम करान वास्ते दादुनू ऐस उनके बड़ा बुरा लगया ते उन मन्ने ने पर ज़रा सोचन दे उनना नू लगया कि हाईडी दे वास्ते एई ही चंगा रहेगा कि उन शेर जाके पढ़ाई लिखाई करे मैनू एथो नहीं जाना, मैनू ददो दे कोली रहना है आंटी दे एए कहन करके कि ओक कुछी दिना बाद ओनू एथे वापिस ले आवेगी हाईडी मन दे ट्रेन विच लंबा सफर तै करके ओ एक महल वरगे कार विच पहुंचे इनना वट्टा खार मैंके इस गार्च रहन वालिया हाईडी कार दी प्यारी क्लारा नू मिली क्लारा तुर नहीं सकती सी क्योंकि ओधा एक्सिडेंट होया सी आंटी हाईडी नू एथे लेके आई सी ताकी क्लारा नू एक दोस्त मिल जावे ए दोन्नों परिया बहुत जल्दी बेस फ्रेंज बन गईया हाईडी दे टांग वक्रे सी ते क्लारा ओधी गलतियां दे खूब मजे लेंदी सी क्लारा दी दादी बड़ी डाडी सी क्लारा दी दादी हाईडी नू बहुत कुछ सिखा रही सी जिवे टांग नाल बैठना उठना ते कांटे चुरी नाल खाना खाना हुन हाइडी कपड़े वी शहर वाल्यां वरगी पान लग पई सी पर ओते विच आराम नहीं मिल रहा सी उन्हों क्लारा वी हाइडी नू पढ़ना लिखना सिखा रही सी हाइडी नू क्लारा दे नाल रहना चंगा ते लग रहा सी पर उनु पहाडा ते दादू दी बहुत यादांदी से एनी याद के उनु खाना वी नहीं चंगा लगता से क्लारा दे दादी ते पापानू हाईडी दे दुखता एहसास होया उन्हाने फैसला किता उनु वापस उदे दादू कोल पेजणदा क्लारा उदास हो गई क्योंकि हाईडी जानवाली सी प्यार उन्हु कहनदे ने जदो तुसी किसे दी खुशी चानदे हो किसी वी कीमत ते ते वक्त आ गया गुडबाई कहनदा हाईडी दी आंटी ने कहा कि क्लारा उन्हु मिलन अगले साल पाहाडा विच आवेगी पाहाडा विच आंदे ही जिवे उन्हु जिन्दगी वापिस मिल गई ओर रस्ते विच पीटर दे कार गई ते ओधी दादी नू लारा दा दिता होया ब्रेड दिता अपना शेहर वाला ड्रेस उथे छड के उपाज के दादुनू मिलन गई ते उन्हानू हुट के जपते पाले हाईडी दे खुशीदा ठिकाना नहीं रहा जदो उन्हु एक चिठी मिली के क्लारा उन्हु मिलन आ रही है क्लारा नू पहाड ते पीटर दोन्हों पसंद आए और पीटर जरा अन्मना जेह सी क्योंकि उन्हु लग रहा सी के क्लारा हाईडी नू अपने नाल फेर शहर ले जावेगी ये तीन्हों मिलके बहुत मोजमस्ती कर रहे सी पहाडा दी ताजी हवा, फल, सबजी, क्लारा दी सेहत वास्ते बहुत चंगे सी पर पीटर नू क्लारा नाल जलन हो लगी क्योंकि उन्हों हाईडी दी बेस्ट फ्रेंज सी पीटर नू क्लारा नू वीलचेर ते बिठाना ते कुमाना वी नहीं पसंसी एक दिन उन्होंने क्लारा दी वीलचेर नू पहाड तों थल्ले सुट दिता उन्हों लगया कि सारिया प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जान गिया ताजी हवा दे सहारे ते बिना वीलचेर तूं क्लारा विच काफी ताकत आ गई ते ओ हाईडी नाल होली होली तुरन लग पई ते फेर आप पे बिना किसी सहारे तुरन लग पई मैं तुर रही यां हाईडी ऐसब तेरी वजानाल एक दिन क्लारा दी दादी ते पापा ओथे आए ते चौक गय उन्हों तुर्दे होई वेख उन्हाने दादू ते हाईडी नू जी पार के थैंक्यू केहा उसी वेले पीटर नू अपने कित्ते ते पचतावा होया उन्हें क्लारा दी वीलचेर नू सुठना कबूल किता मैं तोड़े सारे नाल माफी जान्दा बहुत गलत किता मैं माफ ता करांगी ही एना क्लारा पले ही तो गलत किता परोदा तुरना सब तो बड़े खुशी है सब खुशी नाल हस पय क्लारा ते उस दे परिवार में अगले साल फेरांदा वादा किता ते उस सारे नाल नाल हमेशा खुश रहे साड़ी प्यारी जलपरी डूंगे बहा सागरा विच बहुत कुछ लुकिया से जिदे बारे विच कोई नहीं जानदा से वडिया वडिया वेल्स शरारते हुई या डॉल्फिन्स अथे रेन्बो दे हर कलर दिया मचिया ओस्तों वी थल्ले जिदे सूरज दिया किर्णा वी नहीं पहुँच दिया सी ओथे सी डीप सी किंडम ओथों दे लोकी बाकी प्राणिया दे नाल बड़े ही प्रेम नाल रेंदे सी ओथों दे बादशा अपनी मा अथे छे तिया नाल रेंदे सी अथे समुंदरा ते राज कर दे सी बादशा नू अपनी तिया नाल बहुत प्यार सी ओणा नू डर सी कि कदी ना कदी तरती दे लोग ओणा दि तिया नू नुकसान पचाणगे ऐसले ओणा नू पाणी दे उपरले हिस्से विच तेरंदी परमीशन नहीं दिन दे सी प्यारी जलपरी नू जानना सी कि तरती दे रहन वाले लोगी कि दादे हुंदे ने ओधिया पैना तो सुनिया कहानिया काफी नहीं सी ओधि बेबेवी ओणू मनुखा तो दूर रहन लई कैंदी रहन दी सी ओँ समुंदर दे गेट तों बाहर ताहीं जा सक दी सी जदों राजकुमारी बन जावे अते अपनी पैना जिननी वड़ी हो जावे प्यारी जलपरी ने अपनी पैना नू बाहर जानदे होई वेक के ए मिथ लेया के ओवी जावेगी पर किदा ओडॉल्फिन दे नाल गई हिम्रन वेलनू मिलन क्योंकि हिम्रन नू गेट दे अंदर बाहर होण दी पूरी अजादी सी उन्ने हिम्रन नू अपना प्लैन दसेया प्रा बाच्छा ना कौन पंगल अवेगा पर हिम्रन मनननू तयार नही सी पर फेर उन्नू ओदे हलात ते तरस आगया अधे ओदी मदद करण लई तयार हो गया हिम्रन अते डॉल्फिन सी गेट ते गए उन्ना नू वेक के गाड ने उन्ना नू जान दिता बिना किसे सवाल दे ओ तो काफी दूर जाके हिम्रन ने अपना वड़ा सारा मू खोलया अते अंद्रो निकली साड़ी प्यारी जलपरी एरियल एरियल हिम्रन दे मदद नाल समुंदर दे उत्ते तक गए उन्ने पहली बारी हवानू महसूस किता अते निगला असमान पहली बारी वेकिया किना चंगा है उससे काड़ी एरियल नू म्यूजिक सुनाई दित्ता कित्थों आ रही सी एतुन उन्ने विखिया कोल ही एक शिप सी उन्ने पहली बारी एक शिप नू विखिया सी एनू शिप कैंदे ने ना चलो चलिए डॉलफिल उन्नो कैंदा रहा ना जान वास्ते परो दूर निकल चुकी सी छेती छेती जा रही सी शिप वल एशिप किसे बादशादी सी ओ अपने पुत्तर प्रिंस एरिक दा बर्थड़े dan celebrate कर रही सी ओ अपने पुत्तर दा व्या छेती तो छेती करना चान दे सी ताही ता सारियां सिंगल प्रिंसेसेज नू इस पार्टी विच सद्या गया सी एता प्रिंस है ते मनुख्वी डॉल्फिन ने फेर वार्निंग दुत्ती एरियल ने प्रिंस दी तुन उत्ते बड़ा सुना गया प्रिंस नू आवाज बहुत चंगी लगी पर ए आ कितो रही है तु लुक जा एरियल वर्ना तेनू वेख लेणगे डॉल्फिन ने कहा प्यारी जलपरी अते डॉल्फिन दोनो पाणी दे अंदर चले गए डूंगे समुंदर विच सी किंग्डम दे अंदर समुंदर दे जादू गर्नी वेख रही सी ए सबकुछ अपनी क्रिस्टल बॉल्फिच आ गए ओ देन मा सागर दे बाट्शा दित्ती इक मनुख दे नाल तूफान आजा तो बाही बचाजा समुंदर दे ओ दे अपना जोर दिखाजा जादू गर्नी दे एदा कैंदे ही खतरनाक लेरा प्रिंस दे शिप वलनू तुरन लग पना अते ओ पथरा वल जान लग पई प्यारी जलपरी नू ए वेख के बहुत फिकर होण लगी ए शिप दा टकरा के टुटके दूब जावेगी सानू अना दे मदद करनी चाहिदी है प्यारी जलपरी नू दूब दे होए शिप दे कोल तेरदा होया प्रिंस दा फ्लूट मिलेया ते फेर दिसिया डुबदा होया प्रिंस ओ उनू हत्था नाल खिच के टैरदे होए सी शोर तक लेया आंदिये उठ जाओ प्लीज उठ जाओ प्रिंस नू होशानदा है ते ओ होडी होडी अपनी आखां खोलदा है तुसी जिन्दा हो प्यारी जलपरी ने खुश होके कहा दूरों एक कुट्टे दे पोंकन दी आवाज सुन के उनू ख्याल आया के ओ कित्थे है अते उन्हें समुंदर विच छाल मार दिती प्रिंस दा एक हेलपर अते एक प्रिंसेस ओथे आये उनू लबदे हो मैंनू एक कुडी ने बचाया मैं ओधी वाज पहला भी सुनी सी ओधी वाज बहुत सौनी सी प्यारी जलपरी वापस डीप सी किंडम विच आ चुकी सी प्रिंस दा फ्लूट ओधे कोल ही सी ओ उन्हा दे बारे ही सोच रही सी ओधो ही बादशाओ थे आंदेने अते फ्लूट नू वेख देने उन्हा नू वेख दे ही पता लग जानदा है कि ए किसे मनुख दी है साड़े कुछ नियम ने अते सब नू उन्हा दा पालन करना चाहिदा है खास कर मेरे बच्यानू कि ये साच है कि तू किसे मनुख नू डुबण तो बचाया मैनू बचाना पया नहीं ता प्रिंस ओथे ही मर जानदा एरियल ने मुढ के जवाब दिता बास करो मुनुक चंगे नहीं हुन दे ओना दी दुनिया ते साड़ी दुनिया वेश कोई रिष्टा नहीं हो सकता गुसे ना लाल बादशा दे जान पिछो एरियल ने मिठ लेया के हुन ता करना ही है एरियल सिद्धी गई समुन्दर दी जादू गणी दे कोल अते ओस्तों मदद मंगी मदद ता ओक कर देवेगी पर बदले विच उन्नू अपनी फी चाहिदी है बहुत महेंगी फी मैं एक दवाई बनावांगी जेडी तेन्नू मनुख बनादेवेगी तेरे दो पैरवी निकणाणगे बदले विच मैं नू चाहिदी है तेरी आवाज नेरे आवाज? पर क्यूं? ठक हार के प्यारी जलपरिये मन ही गई क्योंकि ए ओदे वास्ते बहुत जरूरी से याद रखी तीसरे दिन दे मुकन ता मतलब चोथे दिन दे सूरत चड़न तो पहला प्रिंस नू तेरे नाल प्यार होना चाहिदा है वरना तू फेर तो जलपरि बन जावेगी अते प्रिंस कदी भी तेरा नहीं होवेगा एरियल ओ दवाई कुट कुट करके पी गल ओ समुंदर दे उत्ते नू तेर के जान लगगे होली होली ओदे पैर निकलाए बिलकुल मनुखा वर गे डॉल्फिन दे नाल ओ सी शोर ते पहुंची ओदे ओथे आंदे ही प्रिंस दी नजर ओदे उत्ते पई तेओ ओदे कोल आया तुँ असी किते मिड़े हा ना? एरियल कुछ बोल नहीं सक दी सी पर उन्हें प्रिंस नू ओदा फ्लूट जरूर दित्ता प्रिंस ने ओस दिन वाली तुन फेर बजाई एरियल ने इशारा किता के ओस ने ए तुन पहलावी सुनी है प्रिंस नू पक्का यकीन सी के ओखुड़ी एरियल ही सी जिसने उन्हें बचाया सी पर उकुड़ी ता एक जलपरी सी ओधी बड़ी सुनी आवाज सी एरियल बेचारी चांदी तांसी पर कल नहीं कर सकी मैंनू लगया तुन एक जलपरी है अपनी आवास्ताओं जादूगर्णी नू दे आई सी प्रिंस नू लगया के ए ओखुड़ी नहीं है जिसने उन्हें बचाया सी फेर वी उन्हें ओधी मदद करण लई सोचया प्रिंस प्यारी जलपरी नू अपने महल विच ले आया बादशा ने व्यादियां तैयारियां करन दा हुकुम दित्ता ओ अपने पुत्तर दा व्या एक राजकुमारी नाल करन वाला सी बिचारी प्यारी जलपरी उन चुप चाप वेखन तो अलावा कुछ करवी नहीं सक दी सी जद तक बोले ना प्रिंस नू पता की में लगे उन्नू जादू गणी दी गल याद आई याद रखी तीसरे दिन दे मुकन तक मतलब चौथे दिन दे सूरत चड़न तो पहला प्रिंस नू तेरे नाल प्यार होना चाहिदा है वरना तू फेर तो जलपरी बन जावेंगी वेखदे वेखदे पहले दो दिन निकल गए हुण तीसरा दिन आगया ओसे दिन बादशा अते उना दी बेगम अपने पुतर दा व्या गवान दे राज दी प्रिंसेस नाल करवान वास्ते निकल गए बिचारी एरियल बोल ही नहीं सकी प्रिंस नू कि ओ ओ ही है जीनू ओ लब रहा सी प्रिंस ने मन लेया कि जो भी उनने वेख्या सी ओ एक सुपना सी एरियल नू सिर्फ एक ही आस सी प्रिंस लई ओधी चाहत चोथे दिन दा सूरड चड़न वाला सी एरियल दा रोणा रुक नहीं रहा सी अते उससे वेले कोई जादू जेहा होया पहला ओधिया सब पहना आईया अते फेर आई बेबे मेरी प्यारी ती है असे एथे आये हां उस जादू गर्णी दी कैद विच्चों तेन्नू बाहर कड़न वास्ते अते उससे वेले महा सागर दे बाद्शा प्रकट होया उन्ना तो अपनी तीदा गम सेहा नहीं गया एरियल मेरी प्यारी ती है तेरी खोशी तो बद के मेरे लेई होर कुछ भी नहीं है जा मेरी ती है बाद्शा ने अपना त्रिशूल बेबे दे हत विच एक शंक हुटते फिराया जिदे विच एरियल दी आवाज कैद सी थैंक्यू बेबे, थैंक्यू डाडी, तुस्ती सारे किन्ने चंगे हो हिम्रन वेल दी पिठ ते बैके ओ सारे प्रिंच दी शिप वल तुरपई प्रिंच ते प्रिंसस दा व्या होन ही वाला सी के प्रिंस रुक गया अचानक उन्हों जलपरी दी मिठी अवाज सुनाई दिती उन्हों अपने वल आंदा वेख के प्रिंस ने बिना रुके समुंदर विच छाल मार दिती मैं जानदा सी ओ तुही सी अपने दोस्ता अथे अपने परिवार दी मदद नाल एरियल नूँ ओधी अवाज वापिस मिल गए अथे प्रिंस वी पर हुण ओजलपरी नहीं सी ओपनी जिंदगी बितान वाली सी मनुक बणके एरियल ते प्रिंस दी दुनिया बसी दोस्ती शांती अथे प्रेम दे सुनेहे दे नाल समुन्दर अते तर्ती ते बिचका